हवा जो है इस समय काफी तेज है और मैं आज आपको लेके जा रहा हूँ तलाई टेंपल मुशोबरा तलाई मंदिर मुशोबरा में मैं आपको लेके जा रहा हूँ तो चलिए आज मैं आपको लेके जा रहा हूँ तलाई टेमपल और यह जो तलाई टेमपल है मिशोबरा में है पहुंच चुके हैं अब तलाई टेमपल मिशोबरा का तलाई टेमपल दिखाता हूँ आपको यहां का तलाई टेमपल यहां से वियू देखे कितना खुबसुरत आता है यह देखे तलाब का भी अच्छा वियू भा रहा है सामने सडक है काफी सुंदर और प्यारी जगा है यहां पर जुरूर आना चाहिए आपको काफी इंजवाय करते हुए यहां पर लोग यह तलाई टेमपल सामने उपर यहां मैं भी आपको लेके जाऊंगा फिलाल यह लॉन आप देखे शिम्ला के मशोवरा में स्थित है यह नेचर पार्क से बिलकुल 200 मीटर पीछे की तरफ पहले नेचर पार्क फिर तलाई टेमपल अगर आप मुशोवरा की तरफ से आ रहे हैं तो यह पहले आएगा इसके 200 मीटर बाद फिर आपके नेचर पार्क आएगा और अगर आप नाल देहरा को कवर करते हुए आ रहे है तो पहले नेचर पार्क आएगा और उसके 200 मीटर बाद यह आएगा यहां बैठकर जो है काफी सकून मिल रहा है काफी मंद मंद हवा है और काफी यह प्यारी जगा है जो नेचर को निहारना चाहता है उसके लिए तो काफी बेस्ट है यह जगा बिल्कुल तलाई टेमपर चलिए थोड़ा उपर की तरफ से आपको लेकर चलता हूँ तो पार जो है पारकिंग का स्पेस है आपर पारकिंग के लिए गाड़िया लगी है बीच में रोड है और यह है आपर लॉन यह देखे आपके नीचे तलाब दिख रहा है काफी बड़िया और सुन्दर यह तलाब है काफी अच्छा बहतरी और वियू तो कमाल का है तो मैं आपको पहले दिखा दिया है जितना इसे आप देखेंगे उतना आपके मन को सकून मिलेगा काफी बहतरी यह तलाई मुशोबरा का तलाई और अब टेम्पल की दरख चड़ना चाहिए तो चलिए अब टेम्पल ही देख लेते हैं कैसा बनाया है देखते हैं जाकर के टेम्पल के बाहर का जो वियू है वो यहां से ऐसे दिखता है देखी यह अदि जाएंगे स्टेर से यह देखी है स्टेर टेंपल जाने के लिए, यह यहाँ पर सामने गेट, और यह है टेंपल जाने के लिए स्टेर, यह आग्या जी मंदिर, दर्शन के बाद दुराजा बंद करें, यहाँ तो पूजा हो रही है, जो यह देखा है, बन्दिर में प्रवेश करते हैं पहले, मंदिर के अगल वगल का जो द्रिश्य है ये भी काफी खूबसुरत है ये देखिए काफी उंचे यहां पर ये देवदार के पेड़ यहां से भी प्यारा और खूबसुरत निजारा तलाई तलाब का और यहां पर बंदिर के पास मैं को दो आज का जो सफर है ये काफी अच्छा सफर रहा है और आज जो है तलाई टेंपल का जो था हमारा देखने का वो भी कंप्लीट हो चुका है तो आज के लिए इतना ही अगले व्लॉग में आपसे फिर से मुलाकात होगी तब तक के लिए गुड़ बाए और चैनल का सबस्क्राइब जरूर कीजिया प्लीज